दोस्तों ये हमारे स्पॉन्सर्स हैं अलीम एंड अकाउंटेंट्स। अगर आपको जीएसटी नंबर लेना हो या अपनी आईटीआर फाइल कराना हो या कोई भी टैक्स के लिए अकाउंटेंट की ज़रूरत हो तो इस नंबर पे कांटेक्ट कर लेना। और ये भी हमारे स्पॉन्सर्स हैं the cool mobile store. अगर आपको दिल्ली में रहते हो और mobile परचेज़ करना हो तो आप रीच कर लो ना, लक्ष्मी नगर के अंदर स्टोर है, काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिल जाएगा। हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस चैनल के अंदर। मेरा नाम है Rv. दोस्तों आज मैं लेकर आया हूँ Xiaomi के Redmi 6 और Samsung के J2 Pro 2018 की comparison के अंदर हम दोनों को कंपेयर करेंगे और देखेंगे कौन सा mobile जो है बेटर है। अगर आप परचेज़ करने की सोच रहे हो आठ हज़ार रुपये के आसपास का mobile, तो कौन सा mobile इन दोनों में ज़्यादा बेटर है, या आपको Xiaomi का mobile लेना चाहिए या फिर आपको Samsung का mobile लेना चाहिए। तो इस वीडियो में मैं आपकी डाउट्स जो है क्लियर कर दूंगा। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं लुक्स के बारे में। देख सकते हैं आप इसके अंदर जो है 3.5 mm का जैक जो है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर दिया गया है। और आपको लेफ़्ट साइड से इन दोनों की लुक दिखा देता हूँ मैं। आपको Samsung के अंदर लेफ़्ट साइड में वॉल्यूम रॉकर्स मिलते हैं और उसके अंदर सिम की ट्रेज मिलती हैं। राइट साइड में आपको पावर की मिलेगा Samsung में और Xiaomi के अंदर वॉल्यूम कीज़ मिलते हैं। बैक साइड पे आप देख सकते हैं कैमरा Samsung का बीच में है और Xiaomi का टॉप पर। स्पीकर जो है Xiaomi का नीचे की तरफ दिया गया है और Samsung का जो है वो राइट साइड पर। दोस्तों Samsung के अंदर फिंगरप्रिंट नहीं है और Xiaomi के अंदर फिंगरप्रिंट आपको मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों बात करें मोबाइल्स के बारे में तो दोनों ही mobile जो हैं वो आठ हज़ार रुपये के आसपास आते हैं। Xiaomi का mobile आठ हज़ार रुपये में मिल जाता है आपको Redmi 6 और Samsung का mobile J2 Pro भी ये आठ हज़ार रुपये के आसपास ही आपको मिल जाता है। दोनों के बॉक्स के ऊपर फीचर्स मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, आप देख सकते हैं Samsung के अंदर सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको मिलेगी, लेकिन Xiaomi के अंदर आपको आईपीएस डिस्प्ले मिलती है। Samsung के अंदर डुअल कैमरा नहीं है और उसके अंदर Xiaomi में डुअल कैमरा मिल जाता है आपको 12 प्लस फाइव मेगापिक्सल का। तो दोस्तों दोनों ही mobile अपनी जगह ठीक ठाक हैं इस प्राइस रेंज के अंदर। Xiaomi के अंदर तीन जी बी रैम है और Samsung के अंदर दो जी बी रैम है। दोस्तों J2 के अंदर आपको दोस्तों कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास भी मिल जाता है, लेकिन Xiaomi के अंदर Redmi 6 के अंदर आपको ऐसा कोई नहीं मिलता है। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं Samsung के अंदर आपको डुअल कैमरा नहीं मिलता है और यही सबसे ज़्यादा स्मार्ट मूव Xiaomi ने करा है इस mobile हज़ार रुपये के अंदर। डुअल कैमरे वाला mobile ही सबसे चीपेस्ट mobile है जो कि एक ट्रस्टेड ब्रांड की तरफ से है। हालांकि और भी ब्रांड्स के अंदर आपको डुअल कैमरास जो है आठ हज़ार रुपये से कम भी मिल सकते हैं। आप कूल पैड की अनबॉक्सिंग अपने चैनल के अंदर आप देख सकते हो, उस वीडियो को साढ़े छः सात हज़ार रुपये के अंदर डुअल कैमरा है। लेकिन दोस्तों आप देख सकते हैं Samsung J2 Pro में आपको मिलता है एंड्रॉयड का नोगाट वर्जन सेवन वर्जन और Mi6 के अंदर आपको मिलेगा लेटेस्ट एंड्रॉयड 8.1। तो दोस्तों दोनों ही mobile जो हैं अपनी अपनी जगह कुछ कुछ फीचर्स जो हैं बढ़िया लेकर इस मार्केट के अंदर उतरे हैं। आप देख सकते हैं Samsung के अंदर आपको फ्रंट में एलईडी फ्लैश मिल जाती है जो कि Mi6 के अंदर नहीं है।
Mi6 का जो बोर्ड स्क्रीन का रेशियो है दोस्तों वो है एटीन इस टू नाइन और Samsung का जो रेशियो है वो है सिक्सटीन इस टू नाइन। आप देख सकते हैं मैं कॉल लॉग्स जो है ओपन करने का ट्राई कर रहा हूँ तो उसके अंदर जो है स्पीड के अंदर वो आप देख सकते हैं। इन दोनों का यूज़र इंटरफेस भी आप देख लीजिएगा किस तरीके से। एम आई का तो आपको पता ही है, मेन्यू जो नहीं होता। अब आप देख सकते हैं जो कॉल लॉग्स जो हैं वो सबसे ज़्यादा डायलर टोन जो खुल रही है वो इसके अंदर पहले खुल रही है। आप देख सकते हैं Mi6 जो है उसके अंदर पहले आप देख सकते हैं वो खुल रहा है। तीन जी बी रैम इसके अंदर है और Samsung में दो जी बी रैम है। लेकिन अब आप थोड़ी सी जो है ये देखिए, थोड़ा सा शॉकिंग रहेगा आपके लिए। मैं कैमरा जो है ओपन करके आपको दिखा दूँ दोनों में साथ में, तो कैमरा जो है Samsung के अंदर जल्दी खुल रहा है। तो दोस्तों ये फीचर टू फीचर जो है डिपेंड करता है। दो तीन जी बी रैम इसके अंदर है और प्रोसेसर का भी मैं आपको बता देता हूँ। Mi6 के अंदर जो आपको प्रोसेसर मिलेगा वो दोस्तों मीडिया tech का हीलियो का पी ट्वेंटी टू मिल जाता है और Samsung के अंदर जो प्रोसेसर है वो स्नैपड्रैगन फोर ट्वेंटी फाइव इसके अंदर मिल जाता है। और Samsung का जो सी पी यू है दोस्तों जे टू का वो है वन पॉइंट फोर गीगा हर्ट्ज़ का और एम आई का जो प्रोसेसर है वो है octa core two point zero giga hertz का। तो दोस्तों दोनों ही mobile में कुछ कुछ फीचर्स जो हैं काफ़ी अच्छे हैं। जैसे Samsung J2 Pro में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास भी मिल जाता है। मतलब बिल्ड क्वालिटी जो है, बिल्ड क्वालिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, अगर आपको mobile लेना है कि भाई मुझे mobile लेना जो तीन चार साल जो है आराम से खिंच जाए और बढ़िया से चल जाए, तो उस केस के अंदर मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप Samsung ले सकते हैं। लेकिन अगर आप कंपेयर करें आपकी जो है फ़ोटोग्राफी की नीड है या फिर आपको और ज़्यादा हैवी यूज़ करना है, तो उस केस के अंदर मैं आपको कहूँगा कि Mi6 का जो प्रोसेसर है वो दमदार प्रोसेसर है, वो यूज़ डेली यूज़ और रेगुलर यूज़ हैवी यूज़ के लिए ज़्यादा बेटर है। दोस्तों बाकी दोनों ही mobile जो हैं काफ़ी अच्छे mobile हैं, इस प्राइस रेंज के अंदर काफ़ी अच्छे फीचर्स हैं। लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपकी ज़रूरत क्या है। मान लीजिए आपकी ज़रूरत फ़ोटोग्राफी की ज़रूरत है, आपको शौक़ है फ़ोटोग्राफी का, तो आप उस केस के अंदर Mi6 के लिए ही जाइए क्योंकि उसके अंदर आपको डुअल कैमरा मिल जाता है। लेकिन अगर आपकी ज़रूरत है, मान लीजिए कई बार ऐसा होता है जो है कोई इंसान अपने फ़ादर के लिए mobile लेता है और वो सोचता है कि पापा के पास जो है दो चार साल चल जाए आराम से, पापा इसको आराम से यूज़ कर लें, कोई दिक्कत ना आए, तो दोस्तों बिल्ड क्वालिटी तो आपको पता ही है Samsung की जो है इतनी अच्छी होती है जिसके ऊपर हम सभी ट्रस्ट करते हैं। तो उस केस के अंदर Samsung के लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप Samsung लीजिए। दोस्तों दोनों ही mobile जो है काफ़ी अच्छे हैं, लुक वाइज देखा जाए तो भी दोनों mobile बहुत बढ़िया हैं और बाकी और परफॉर्मेंस की बात करें तो दोनों ही mobile परफॉर्मेंस में ठीक ठाक हैं। ऐसा कुछ आपको प्रॉब्लम दोनों ही mobile के अंदर देखने को नहीं मिलती है। दोस्तों बैटरी के बारे में मैं आपको बता दूं तो एम आई के अंदर आपको मिलेगी तीन हज़ार एम एच की बैटरी और Samsung जे टू में मिलेगी आपको छब्बीस सौ एम एच की बैटरी। तो दोस्तों बैटरी जो है थोड़ी बेटर एम आई के अंदर इसके अंदर आपको मिल जाती है। तो दोस्तों ये चीज़ आप देख लेना ज़रूर कि आपका यूज़ किस तरीके से है। मैं दोनों का बैक पैनल भी हटा के आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर जो है बैक पैनल सिर्फ Samsung जे टू का हट सकता है क्योंकि Mi6 का जो बैक पैनल है वो नॉन रिमूवेबल है, उसको हम हटा नहीं सकते हैं। Samsung के आप अंदर से बॉडी देख सकते हैं। तो दोस्तों यही बात है, सिर्फ ज़रूरत के ऊपर डिपेंड करता है आपकी ज़रूरत क्या है। अगर आपकी ज़रूरत मान लीजिए कैमरे की है तो आप ज़ाहिर सी बात है जे टू लेके आप जो है वो आप गलत ही डिसीजन लेंगे और आप सोचेंगे यार मैंने फ़ैसला जो है गलत करा। बाकी बिल्ड क्वालिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, मेरी जो पर्सनल चॉइस है दोस्तों वो Samsung की है। जैसा कि आप सब जानते ही हैं Samsung के अंदर जो है मेन्यू का जो फीचर होता है, जैसे आपको कोई एप्लीकेशन खोलनी है तो थोड़ा ऑपरेटिंग करने में अच्छा लगता है, मज़ा आता है। लेकिन एम आई के आप कोई सा भी mobile ले लेते हैं तो उसके अंदर आपको सारे ही फीचर्स जो हैं वो स्क्रीन पे मिल जाते हैं दोस्तों। आप बस स्लाइड करिए, कोई मेन्यू उसके अंदर नहीं मिलता। तो ये थोड़ी छोटी छोटी बातें जो किसी किसी को पसंद आती हैं, तो वो चीज़ सब चीज़ें डिपेंड करती हैं दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कर दिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं ऐसी ही वीडियोज़ आपके लिए और लेकर आता रहूँगा। Take care, bye bye.